थाना तरवा की पुलिस ने लड़की को बहला फुसलाकर भगा ले जाने वाले एक अभियुक्त को शुकुलपुरा मोड़ से किया गिरफ्तार। थाना तरवा क्षेत्र के एक व्यक्ति द्वारा शिकायत की गई कि दिनांक पंद्रह सात दो हज़ार बाईस को समय लगभग दस बजे रात में वादी की पुत्री को शिवकुमार पुत्र त्रिलोकी राजभर अपने साथ बहला फुसलाकर भगा ले गया है। इसके संबंध में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ बानवे बटा बाईस धारा तीन सौ तिरसठ, तीन सौ छाछठ आईपीसी पंजीकृत कराया गया था। इस बीच दिनांक चौबीस नौ बाईस को उप निरीक्षक जावेद अख्तर मैं हमराह द्वारा मुकदमा उपरोक्त से संबंधित नामजद अभियुक्त शिवकुमार राजभर पुत्र त्रिलोकी राजभर निवासी मोकलपुर थाना तरवा जनपद आजमगढ़ को शुकुलपुरा मोड़ से समय करीब साढ़े नौ बजे हिरासत पुलिस लिया गया। अन्य अग्रिम कार्रवाई की जा रही है। गिरफ्तार करने वाली पुलिस टीम में एसओ अनिल कुमार सिंह के नेतृत्व में उप निरीक्षक जावेद अख्तर, मैं हमराह हेड कांस्टेबल रविंद्र यादव और महिला आरक्षी रिंकी सिंह थाना तरवा जनपद आजमगढ़ शामिल रहे। चेवार डोमनपुर पैड़हा में पारसनाथ सिंह अमृत सरोवर पर होमगार्ड विभाग की ओर से 50 पौधों का किया गया पौधरोपण। आज शनिवार को लालगंज ब्लॉक के चेवार डोमनपुर पैड़हा में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी पारसनाथ सिंह अमृत सरोवर पर होमगार्ड विभाग की ओर से 50 पौधों का पौधरोपण किया गया। ब्लॉक ऑर्गेनाइजर रितेश सिंह की अगुवाई में किए गए पौधरोपण के अवसर पर होमगार्ड विभाग के जवान काफी प्रसन्न नजर आए। इस मौके पर रितेश सिंह ने कहा कि अधिक से अधिक पौधरोपण किया जाना आज के समय की सबसे बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि जब पेड़ अधिक होंगे तो वर्षा अधिक होगी, लोगों को स्वच्छ वातावरण मिलेगा, क्योंकि यह पौधे कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करके ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। इसलिए हमें अधिक से अधिक पौधरोपण पर ध्यान दिया जाना आज की नितांत आवश्यकता है। इस मौके पर सरोज कुमार पांडे, रामलोचन राम, हनुमान पाल, शंकर यादव, संतोष कुमार सिंह, राजेश यादव, हरेंद्र यादव, रमेश राय, बेचन यादव, गामा प्रसाद, शंभूनाथ राय, अजय सिंह, रोहित सिंह, राणा प्रताप सिंह, सुरेश राजभर, ओम प्रकाश तिवारी, आनंद वर्मा, चंद्रसेन यादव आदि मौजूद रहे। देवगांव थाने में आयोजित संपूर्ण समाधान दिवस में पहुँचे डीआईजी अखिलेश कुमार ने सुनी फरियाद, चार प्रार्थना पत्र किए गए प्रस्तुत।
आज शनिवार को देवगांव कोतवाली में आयोजित किए गए संपूर्ण समाधान दिवस में डीआईजी अखिलेश कुमार ने पहुंचकर लोगों की फरियाद सुनी। इस मौके पर चार लोगों द्वारा प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किए गए, जिसमें प्राथमिक विद्यालय देवगांव प्रथम के प्रधानाध्यापक प्रमोद कुमार यादव ने विद्यालय के गाटा संख्या 127 में 1960 में निर्मित स्कूल के बगल की जमीन पर लॉकडाउन और गर्मी की छुट्टी में कुछ लोगों द्वारा स्थायी निर्माण कराकर कब्जा किए जाने की शिकायत की। इस संबंध में उपस्थित नायब तहसीलदार पंकज शाही ने लेखपाल को तलब करके मामले को शीघ्र निस्तारित किए जाने का निर्देश दिया। इसी प्रकार देवगांव बाजार निवासियों ने जल निकासी की व्यवस्था न होने से मैदान के आसपास का क्षेत्र जलमग्न होने से काम बाधित होने का प्रार्थना पत्र दिया। बाजारवासी धीरेन्द्र कुमार साहू, अध्यक्ष रामलीला सेवा संघ, रंजीत यादव, संजय प्रजापति आदि ने शिकायत की कि 26 सितंबर से रामलीला का मंचन शुरू होने वाला है, परंतु मैदान के आसपास पूरी तरह पानी भरा हुआ है। ऐसी स्थिति में सहीमल पोखरी तक जल निकास की व्यवस्था कराई जाए। लालगंज के अजय सोनकर ने जमीन से संबंधित प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया। कुल मिलाकर आज के इस संपूर्ण समाधान दिवस में चार प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किए गए। इस मौके पर तमाम लेखपाल, कानूनगो आदि के साथ कोतवाल देवगांव गजानंद चौबे तथा समस्त स्टाफ के लोग मौजूद रहे। डीआईजी अखिलेश कुमार ने देवगांव कोतवाली परिसर और मंदिर आदि का निरीक्षण करने के साथ विभिन्न रजिस्टरों को मंगाकर चेक किया तथा आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
ये प्राथमिक विद्यालय देवगांव प्रथम विद्यालय पे आप यहाँ बैठे हैं, देवगांव प्रथम विद्यालय है।
जी।
यहाँ पे ये सन 1960 से विद्यालय चल रहा है।
जी।
अब विद्यालय के पूर्वी भाग में वह विद्यालय की ही जमीन है।
जी।
कुछ लोग अनाधिकृत रूप से बिना किसी बैनामा के बिना इसी जमीन के हिस्से पर वो आके अपना बनाते चले जा रहे हैं।
जी।
कई बार हमने प्रशासन को लिखा और यहाँ के स्थानीय लोगों को लिखा, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। डीआई साहब ने हमारे मामले को यहाँ के कानूनगो सर को दिया है और कानूनगो सर ने कहा कि जल्दी सोमवार को ही हम दोनों सीमांकन की जमीन है तो दोनों को बुला के और दोनों पैमाइश कराएंगे।
जी। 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 तो आप संतुष्ट हैं इसका मतलब आगे कार्रवाई ठीक सर, धन्यवाद।
हाँ, कार्रवाई से हम संतुष्ट हैं।
लूट की घटना को अंजाम देने वाले चार शातिर अपराधी गिरफ्तार। जीपीएल प्लांट गोसाई की बाजार के पास मुठभेड़ में एक बदमाश के पैर में लगी गोली।
दिनांक 17 सितंबर 2022 को आशुतोष सिंह पुत्र अरविंद सिंह निवासी अमिलिया थाना गंभीरपुर जनपद आजमगढ़ द्वारा तहरीर दी गई कि आजमगढ़ से ऑफिस का कार्य करके लौटते समय ईशान पब्लिक स्कूल के पास अज्ञात मोटरसाइकिल सवार बदमाशों द्वारा असलहे के बल पर एक टैबलेट, एक मोबाइल, एक हजार रुपया छीन कर बदमाश भाग गए। इस सूचना पर थाना गंभीरपुर पर मुकदमा पंजीकृत करके विवेचना प्रचलित है। इसी प्रकार दिनांक 21 सितंबर 2022 को वादी जुल्फिकार निवासी लालगंज आजमगढ़ अपने लैब का सामान लेकर आजमगढ़ से लालगंज जाते समय रोहुआ सीमेंट प्लांट के पास से दो अज्ञात मोटरसाइकिल सवार द्वारा अवैध असलहे से आतंकित करके बैग से बीस हजार रुपया, मोबाइल, एटीएम छीन कर भाग गए। इस सूचना पर थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ सैंतीस बटा बाईस धारा तीन सौ बानवे भारतीय दंड विधान पंजीकृत कर विवेचना प्रचलित है। दिनांक 22 सितंबर 2022 को सूत्रों से सूचना प्राप्त हुई कि कुछ बदमाश एसआर पेट्रोल पंप के पास बगीचे में इकट्ठा होकर लूट की योजना बना रहे हैं। सूचना पर थाना अध्यक्ष गंभीरपुर मैं पुलिस टीम द्वारा घेराबंदी करके तीन अभियुक्त शुभम सोनकर उर्फ छोटू पुत्र दारा सोनकर निवासी राजबली रानी की सराय और दूसरे प्रिंस यादव पुत्र रामचंद्र यादव निवासी स्वप्नहर रुद्रपुर मेहनगर, तीसरे धीरज सोनकर पुत्र राधेश्याम सोनकर निवासी कस्बा रानी की सराय आजमगढ़ को गिरफ्तार किया गया है, जिनके पास से तमंचा, कारतूस, मोटरसाइकिल और लूट के सामान बरामद हुए। इस संबंध में थाना स्थानीय पर मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ अड़तीस बटा बाईस धारा तीन सौ बानवे, चार सौ ग्यारह, तीन सौ अट्ठानवे, चार सौ एक भारतीय दंड विधान और मुकदमा अपराध संख्या तीन सौ उनतालीस बटा बाईस धारा तीन बटा पच्चीस आर्म्स एक्ट थाना गंभीरपुर पर पंजीकृत किया गया। पुनः सूत्रों से ज्ञात हुआ कि उपरोक्त लूट की घटनाओं में सम्मिलित एक अभियुक्त आजमगढ़ से गोसाई बाजार की ओर आ रहा है। सूचना पर थाना अध्यक्ष गंभीरपुर मैं हमराह द्वारा रोहुआ जीपीएल गोसाई बाजार प्लांट के पास मोटरसाइकिल सवार को रोकने का इशारा किया गया। मोटरसाइकिल सवार द्वारा पुलिस टीम पर जान से मारने की नीयत से फायरिंग की गई। पुलिस द्वारा आत्मरक्षार्थ जवाबी कार्रवाई में बदमाश के दाहिने पैर में गोली लगी, जिसमें अभियुक्त घायल होकर गिर गया। घायल अभियुक्त को चिकित्सकीय उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया। अभियुक्त की पहचान शिवम सोनी पुत्र अमरनाथ सोनी निवासी थाना रानी सराय जनपद आजमगढ़ के रूप में हुई। अभियुक्त के कब्जे से कट्टा, कारतूस, मोटरसाइकिल और लूट का सामान बरामद किया गया। पूछताछ पर गिरफ्तार अभियुक्त ने बताया कि हम लोग गिरोह बनाकर लूट की घटना को अंजाम देते थे। पुलिस ने दो तमंचा 315 बोर, दो खोखा कारतूस, दो जिंदा कारतूस, एक टैबलेट, दो मोबाइल, दो मोटरसाइकिल और लूट का पैन कार्ड, आधार कार्ड और पाँच हजार एक सौ रुपया नकद बरामद किया है। पुलिस टीम में थानाध्यक्ष गंभीरपुर रामप्रसाद बिंद मैं हमराहियों के मौजूद रहे।
lalganj में लेखपाल संघ चुनाव में अरविंद कुमार यादव अध्यक्ष और राहुल तोमर चुने गए मंत्री। lalganj में लेखपाल संघ का चुनाव कराया गया। लेखपाल संघ के इस चुनाव में जिला संयोजक शकील अहमद की देखरेख में लेखपाल संघ भवन में काफी गहमा गहमी देखी गई। लेखपाल संघ के चुनाव में अध्यक्ष और मंत्री पद के लिए सहमति न बन पाने के कारण दोनों पदों के लिए मतदान कराया गया। अध्यक्ष पद के लिए अशोक कुमार यादव, अरविंद कुमार यादव और कुलभास्कर त्रिपाठी के बीच मुकाबला हुआ। मंत्री पद के लिए सौरभ कुमार उपाध्याय, राहुल तोमर के बीच मतदान कराया गया। मतदान में अरविंद कुमार यादव को 45 वोट, अशोक कुमार यादव को 21 और कुलभास्कर त्रिपाठी को कुल 22 वोट प्राप्त हुए। मंत्री पद पर राहुल तोमर को 45 वोट और सौरभ कुमार उपाध्याय को 36 वोट प्राप्त हुए। शेष पदों पर निर्विरोध निर्वाचन हुआ। जिला संयोजक ने अरविंद कुमार यादव को अध्यक्ष, कृष्ण कुमार सिंह को वरिष्ठ उपाध्यक्ष, फहीम अहमद को कनिष्ठ उपाध्यक्ष, राहुल तोमर को मंत्री, प्रवीण सिंह को उप मंत्री, अजय यादव को कोषाध्यक्ष और सुधीर गुप्ता को आय व्यय निरीक्षक पद का शपथ ग्रहण कराया। इस मौके पर रामप्यारे यादव जिला सह संयोजक, अंजनी कुमार तिवारी सहित काफी संख्या में लेखपाल तथा अन्य लोग मौजूद रहे। आदर्श मिश्रा की हत्या से कलाकार वर्ग सहित समूचा जनपद स्तब्ध और मर्माहत। हरिहरपुर के युवा कलाकार आदर्श मिश्रा की हत्या से कलाकार वर्ग सहित समूचा जनपद स्तब्ध और मर्माहत है। इसे लेकर हरिहरपुर संगीत अकादमी के बैनर तले एक शोक सभा का आज शनिवार को अकादमी के सभागार में आयोजन किया गया, जिसमें कई समाजसेवी संस्थाएँ, ब्राह्मण संगठन, दलीय नेताओं ने वहाँ पहुंचकर दिवंगत आदर्श मिश्रा के चित्र पर अश्रुपूरित पुष्पांजलि अर्पित की तथा उन्हें नमन किया गया। इसमें सदर सांसद के प्रतिनिधि के रूप में मौके पर पहुँचे संतोष श्रीवास्तव से लोगों ने शासन से मृतक के परिजनों को आर्थिक सहायता, सरकारी नौकरी तथा सुरक्षा की मांग की। अजय मिश्र ने कहा कि आदर्श मिश्रा अनमोल अपने कला के दम पर हरिहरपुर घराने को गौरवान्वित कर रहे थे। उनकी हत्या से हरिहरपुर संगीत परिवार को बहुत बड़ी क्षति हुई है, जिसकी भरपाई निकट भविष्य में संभव नहीं है। शासन से हमारी मांग है कि उनके परिवार को एक करोड़ रुपए का मुआवजा, एक परिजन को सरकारी नौकरी तथा हरिहरपुर घराने के मुख्य कलाकार परिवार को शस्त्र लाइसेंस जारी किया जाना अति आवश्यक है। विदित हो कि विगत 20 सितंबर 2022 की शाम को बेखौफ अपराधियों द्वारा युवा कलाकार आदर्श मिश्रा उर्फ अनमोल मिश्र पुत्र राजेश मिश्र ग्राम हरिहरपुर थाना कंधरापुर की घर के बाहर गोली मारकर निर्मम हत्या कर दी गई थी। 21 वर्ष की उम्र में तबला वादक आदर्श मिश्रा ने कई पुरस्कार अर्जित करके हरिहरपुर घराने को गौरवान्वित किया था। उनकी हत्या किए जाने से समूचे जनपद के लोग स्तब्ध और आहत हैं। लगातार शोक सभा आयोजित करके युवा कलाकार को श्रद्धांजलि दी जा रही है। अंत में दो मिनट का मौन रखकर गतात्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना की गई। शोक प्रकट करने वालों में अनुपम मिश्रा, महेंद्र मिश्रा, संतोष तिवारी, कमलेश मिश्रा, संतोष मिश्र, राजेश सिंह, गोकुल मिश्र, पंडित शंभुनाथ मिश्र, कुंवर भरत सिंह, हृदय मिश्र, दीपराज मिश्र, उमाशंकर मिश्र, शीतला मिश्र, पुजारी मिश्र, कमलेश मिश्र, नमन मिश्र, वीरू मिश्र, अभिमन्यु, प्रवीण, सतीश मिश्र, कौशल मिश्र, अनिल पांडे, अशोक तिवारी, सुभाष चंद्र तिवारी, कुंदन, संजय कुमार पांडे, वंशधर पांडे, उपेंद्र दत्त शुक्ला सहित काफ़ी संख्या में लोग मौजूद रहे। हरिहरपुर हत्याकांड का मुख्य आरोपी गोली लगने से घायल, दूसरा साथी काजू शर्मा भी गिरफ्तार, तमंचा बरामद। हरिहरपुर हत्याकांड का पुलिस ने किया अनावरण। हरिहरपुर घराने के कलाकार आदर्श हत्याकांड के मुख्य आरोपी सुशील यादव उर्फ गोल्डी को पुलिस ने शुक्रवार की देर रात मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया। असलहा बरामदगी के दौरान उसने पुलिस टीम पर फायर कर दिया। जवाबी कार्रवाई में उसके पैर में गोली लगी है। उसके साथ हत्याकांड के एक अन्य आरोपी को भी गिरफ्तार किया गया है। 20 सितंबर को कंधरापुर थाना क्षेत्र के हरिहरपुर गांव में तबला वादक आदर्श मिश्र की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। इस हत्याकांड में आदर्श के पिता की तहरीर पर सुशील यादव उर्फ गोल्डी, मोनू यादव, काजू शर्मा समेत चार लोगों को नामजद किया गया था। पुलिस ने बीते गुरुवार को ही मुठभेड़ में आरोपी मोनू यादव को गिरफ्तार किया था। वहीं शुक्रवार की रात करीब नौ बजे कंधरापुर थाना क्षेत्र के दूधनारा तिराहे के पास से सुशील यादव उर्फ गोल्डी एवं उसके साथी काजू शर्मा को बाइक समेत गिरफ्तार कर लिया गया है। एसपी अनुराग आर्य ने बताया कि दो घंटे की पूछताछ के बाद हत्या में प्रयुक्त असलहे की बरामदगी के लिए पुलिस टीम गोल्डी को लेकर रात साढ़े ग्यारह बजे कंधरापुर के ही करेनुआ मठ के पास ले गई। इस दौरान गोल्डी ने पुलिस टीम पर छिपाए गए असलहे से फायर कर दिया। आत्मरक्षा में पुलिस टीम ने भी गोल्डी पर फायर किया। इस घटना में गोल्डी के बाएं पैर में गोली लगी है। उसे इलाज के लिए मंडलीय अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। गोल्डी के पास से 315 बोर का एक तमंचा, दो जिंदा कारतूस और दो खोखे बरामद किए गए हैं। इसके साथ ही घटना में इस्तेमाल की गई बाइक भी पुलिस ने बरामद कर ली है। अब तक इस घटना में तीन आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
दिनांक 20 सितंबर को थाना कंधरापुर अंतर्गत हरिहरपुर गाँव में एक हत्या की घटना कारित हुई थी, जिसके संबंध में थाना कंधरापुर पर एफआईआर नंबर 230 बटा बाईस, धारा 302, 323, 504, 506 चौंतीस आईपीसी व सेवन सी एल एक्ट विरुद्ध सुशील यादव उर्फ गोल्डी, मोनू यादव व दो अन्य अभियुक्तों के विरुद्ध पंजीकृत किया गया था। इस प्रकरण में दिनांक 21 सितंबर को नामजद अभियुक्त मोनू यादव को पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया गया था। वह नामजद अभियुक्त सुशील यादव उर्फ गोल्डी के अवैध निर्माण के ध्वस्तीकरण की कार्रवाई पुलिस व राजस्व टीम के द्वारा की गई थी। आज दिनांक 23 तारीख को इस घटना का अनावरण किया गया है। रात्रि लगभग 9 बजे नामजद मुख्य अभियुक्त व शूटर सुशील यादव उर्फ गोल्डी और इसका सह अभियुक्त काजू शर्मा उर्फ मनीष शर्मा पुत्र सुभाष शर्मा, जो दोनों हरिहरपुर के रहने वाले हैं, इनको दूधनारा तिराहे के पास से थाना कंधरापुर की टीम के द्वारा गिरफ्तार किया गया है। पूछताछ के दौरान अभियुक्त गोल्डी यादव ने बताया कि अभियुक्त व मृतक एक दूसरे से परिचित थे, वह एक दूसरे के यहाँ आना जाना था। लगभग छह माह पूर्व इसके बड़े भाई सोनू यादव के साथ हृदय मिश्रा, आदर्श मिश्रा व कुछ अन्य लोगों की किसी बात को लेकर कहासुनी में मारपीट हुई थी। इस घटना के एक दिन पूर्व 19 सितंबर को पुनः लच्छीरामपुर में अभियुक्त व उसके साथियों की कहासुनी आदर्श मिश्रा और उसके साथियों के साथ हुई थी। इसी का बदला लेने के लिए अभियुक्त द्वारा यह घटना कारित करना बताया गया है। इस संबंध में विस्तृत पूछताछ अभी जारी है। घटना करने के लिए अभियुक्त काजू शर्मा की स्प्लेंडर मोटरसाइकिल यूज हुई थी घटनास्थल पर जाने के लिए। ये बाइक काजू शर्मा खुद चला रहा था। काजू शर्मा की गिरफ्तारी भी पुलिस के द्वारा कर ली गई है। अभियुक्त पीछे बैठा हुआ था। इस प्रकार से जिस बाइक से घटना करने ये गए थे वह बाइक भी पुलिस के द्वारा बरामद कर ली गई है। घटना में प्रयुक्त शस्त्र के संबंध में विस्तृत पूछताछ के बाद जब अभियुक्त को बरामदगी के लिए ले जाया गया तो रात्रि लगभग 11 बजे करेनवा मठ के आसपास इसके द्वारा पुलिस टीम पर उसी असलाह से फायर किया गया। पर्याप्त चेतावनी के बावजूद न रुकने पर पुलिस के द्वारा कंट्रोल्ड फायरिंग की गई आत्मरक्षार्थ, जिसमें इसके बाएँ पैर में गोली लगी है। घायल अभियुक्त सुशील यादव उर्फ गोल्डी यादव को जिला अस्पताल आजमगढ़ उपचार के लिए भेजा गया है। इसके पास से घटना में प्रयुक्त एक अवैध असला 315 बोर, एक जिंदा कारतूस व दो खोखा कारतूस 315 बोर बरामद हुआ है। घटना के संबंध में दोनों अभियुक्तों से विस्तृत पूछताछ की जा रही है। इन सभी अभियुक्तों के विरुद्ध गैंगस्टर एक्ट व धारा चौदह एक गैंगस्टर एक्ट के अंतर्गत संपत्ति जब्तीकरण की कार्रवाई भी सुनिश्चित की जाएगी। इसके साथ साथ हिस्ट्री शीट गुंडा एक्ट के अंतर्गत कार्रवाइयाँ भी सुनिश्चित की जाएगी। इस प्रकार से इस घटना में अब तक तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार किया जा चुका है। इसमें मुख्य अभियुक्त व शूटर सुशील यादव और गोल्डी यादव भी आज मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार हुआ है और इसके बाएँ पैर में गोली लगी है। इसके साथ साथ घटना में प्रयुक्त अवैध असला, कारतूस और घटना में प्रयुक्त स्प्लेंडर मोटरसाइकिल ये भी बरामद कर लिए गए हैं और घटना का अनावरण आज पुलिस के द्वारा किया गया है। सत्रह सितंबर से 21 सितंबर के बीच जनपद के चार थाना क्षेत्रों में पाँच मोबाइल व पैसे की छिनैती की घटनाएँ घटित हुई थी, जिनमें बाइक सवार बदमाशों द्वारा कुछ व्यक्तियों के मोबाइल फ़ोन, टैबलेट, पर्स वगैरह छीन लिए गए थे। इन घटनाओं के अनावरण के लिए चारों थाना अध्यक्षों के साथ साथ एसओजी व सर्विलांस टीम को भी लगाया गया था। आज 23 सितंबर को एक हफ्ता के अंदर इन घटनाओं का अनावरण करते हुए थाना गंभीरपुर की टीम द्वारा इस बाइकर गैंग के तीन बदमाशों, शुभम सोनकर, प्रिंस यादव व धीरज सोनकर को गिरफ्तार किया गया, जिनके द्वारा पाँचों लूट की घटनाएँ कारित करने की बात स्वीकार की गई। इनके पास से अवैध शस्त्र, कारतूस, लूट में प्रयुक्त मोटरसाइकिल व लूट का सामान बरामद हुआ। इसी गैंग के एक सदस्य शिवम सोनी को थाना गंभीरपुर की टीम के द्वारा पुलिस मुठभेड़ में गिरफ्तार किया गया है। इसके दाहिने पैर में गोली लगी है, इसको उपचार के लिए अस्पताल भेजा गया है। इसके पास से अवैध शस्त्र, घटना में प्रयुक्त मोटरसाइकिल, लूटा गया टैबलेट बरामद किया गया है। इसी गैंग के एक अन्य सदस्य मोहम्मद अनस को थाना कप्तानगंज व अतरौलिया की संयुक्त टीम द्वारा पुलिस मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार किया गया है। इसके बाएं पैर में गोली लगी है। इसके पास से एक अवैध तमंचा 315 बोर कारतूस व लूटे गए कुछ कागजात बरामद हुए हैं। इस प्रकार अभी तक इस गैंग के पांच बदमाश पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किए जा चुके हैं, जिसमें दो पुलिस मुठभेड़ के दौरान घायल हुए हैं और अब तक इनके पास से कुल तीन अवैध तमंचे, कारतूस, लूटे गए टैबलेट, तीन मोटरसाइकिल, तीन मोबाइल, लूटे गए PAN card, Aadhaar card, ATM इत्यादि व सात हजार रुपया बरामद किया गया है। इस गैंग में अभी तक विवेचना से लगभग ग्यारह सदस्यों की जानकारी हुई है। शेष छह बदमाशों की तलाश व गिरफ्तारी के लिए छह अलग अलग टीमें गठित कर लगातार दबिश की कार्रवाई चल रही है। ऐसे अपराधियों के साथ कठोरतम विधिक कार्रवाई पुलिस के द्वारा अमल में लाई जाएगी। इसके साथ साथ इनको शरण देने वाले या इनकी मदद करने वालों की भी कानूनी को, को भी कानून की जद में लेकर गैंग चार्ट का हिस्सा बनाकर गैंगस्टर की कार्रवाई और गैंगस्टर एक्ट के तहत इनकी संपत्ति जब्तीकरण की कार्रवाई और हिस्ट्री शीट खोलने की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी।